Akola 24 news में आपका हार्दिक स्वागत है। अकोला में आज बहत्तर पॉजिटिव मरीज मिलने से अकोला वासियों में खलबली मच गई। आज अकोला में सुबह की रिपोर्ट में 30 पॉजिटिव मरीज और शाम की रिपोर्ट में बयालीस पॉजिटिव मरीज मिले, जिसमें उनतीस महिला व तिरतालीस पुरुष का समावेश है। आज 27 मई बुधवार को कुल 308 जांच रिपोर्ट प्राप्त हुई, जिसमें 236 रिपोर्ट निगेटिव आई है, जबकि बहत्तर रिपोर्ट पॉजिटिव प्राप्त हुई है। आज 26 पॉजिटिव मरीजों को स्वस्थ करके डिस्चार्ज कर दिया गया है, लेकिन आज बहत्तर पॉजिटिव मरीज मिलने से अकोला वासियों की और प्रशासन की चिंता और भी बढ़ गई है। बुधवार शाम के समय जब ये दिल दहलाने वाले आंकड़े की खबर नागरिकों को मालूम पड़ी तो सभी हक्के बक्के रह गए। एक तरफ अकोला के नागरिक है कि लॉकडाउन खुलने के लिए दुआ व प्रार्थना कर रहे हैं, तो दूसरी ओर कोरोना पॉजिटिव मरीज है कि रुकने का नाम नहीं ले रहे, जिसकी वजह से आए दिन अकोला में गरीब तबके के नागरिकों का बुरा हाल हो रहा है। लंबे समय से लॉकडाउन के कारण अकोला में कुछ सामाजिक संगठनाएं गरीबों की मदद कर रही है, लेकिन मिडिल क्लास के लोगों की जो आज दुर्दशा है वो किसी को नहीं मालूम। मिडिल क्लास का इंसान ना किसी को बता सकता है, ना उसकी ओर किसी का ध्यान होता है। इसलिए हम हमारे चैनल के माध्यम से सिर्फ इतना ही कहेंगे कि गरीबों के साथ साथ अपने आसपास के पड़ोसियों का और अपने दोस्तों का भी ख्याल रखें और उनसे पूछते रहे कहीं उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, ताकि आपकी वजह से किसी की मदद हो जाए। अकोला में अब कोरोना मरीजों की संख्या 507 हो चुकी है, जिसमें से अब तक 315 मरीजों को स्वस्थ करके डिस्चार्ज कर दिया गया है, जबकि एक मरीजों पर उपचार शुरू है। कोरोना की वजह से 28 पॉजिटिव मरीजों की अब तक मौत हो चुकी है।
Akola 24 news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, ताकि आपको मिले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले।